यार फिल्म ही अक्की, तेरे कहने पर मैंने आर्टिकल 370 फिल्म देखी, अच्छी लगी पर देखने के बाद एक सवाल दिमाग में गूम रहा है, क्या बोल ला बिंदाद, गाविरू लगोज, मुझे ये फिल्म थोड़ी बाइज लगी, पर तब ऐसा लग रहा था कि बीज कोई चोटा मोटा तो नहीं था, it's something like achieving a milestone, it's a historic judgment in the entire history of India, हाँ, वो तो है, आर्टिकल 370 के हटाने से काश्मिर में थोड़े बहुत डेवलोपन तो डेफिनेटली दिखे है, which is a good shot for all the people living in काश्मिर, बट इससे काश्मिर की actual problem कहां सॉल होई, उसका क्या, हम्, तुझे अगर याद हो, तो फिल्म में एक dialogue था, कि आर्टिकल 370 को हटाने से काश्मिर की actual problem तो सौल नहीं होगी, बट at least वो problem इंडिया की तो रहेगी, हम्, काफी बड़ी बात बोल दी इस एक dialogue ने, पहले है की मुल्क में दो सरकार, दो कानून and all थे, अब at least सरकार कोई भी हो आगे future में बट सारे states के लिए including काश्मिर एक ही सरकार and एक ही कानून रहेगा, येस, अब समझातू, सोचनी के बाद ये नहीं होनी चाहिए कि फिल्म कितनी बायस थी, बट सोचनी की बाद ये होनी चाहिए कि बायस होने के बाद भी is it justified enough, is it deserving enough, बदलब उतना हग के अधिकार है अपन सोचना नहीं बनता, जितना की लोगों को इस अंगल में सोचना बनता है, चलो मेरे दोस्त की तो थोड़ी बहुत सोच बदली, आपको क्या लगता है दोस्तों, आप किस अंगल में सोचना पसंद करेंगे, do share your thoughts in the comment section below, और हाँ like, share और subscribe के लिए भी पारलेमेन में एक बिल पास होना चाहिए, वो नीचू की तिन बटन ऐसे ही शोप इसके लिए नहीं दिये हैं झालेमेन झालेमेन